राधे राधे मित्रो स्वागत है आपका अपने ही चैनल में तो मित्रो तुलसी विवा पर आप कुछ ऐसे उपाए कर सकते हैं और इस उपाए को करने से आपकी आर्थिक तंगी भी दोर हो सकती है साथ ही साथ मा लक्षमी की कृपा भी आप पर बरसेगी तो वो कौन से उपाए है जो आपको तुलसी विवा के दिन करने हैं चलिए आपको मैं बताती हूँ तो मित्रो पंचांक के अनुसर अगर मैं बात करो तो इस बार तुलसी विवा जो है वो लोगों के बीच में अभी भी कंशूजन ही है 12 नौमबर को भी 11 वाले दिन भी लोग तुलसी विवा करना चाते हैं और 13 नौमबर को भी 12 तिथी पर भी तुलसी विवा की जाएगी तो धार्मिक मानेता है कि सच्चे मन से तुलसी माता की उपासना करने से जातकों को धनलाब के योग जरूर बनते हैं अगर आप भी अपने जीवन को खुशाल मनाना चाते हैं तो तुलसी विवा के दिन आपको बहुत ऐसे उपाय है जो आप कर सकते हैं पर उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि तुलसी विवा का जो सही मुहूत क्या है तेखे पंचांग के अनुसार जो है सुकलपक्ष की एकदसी बारा नौंबर को है इसके अगले दिन तुलसी विवा मनाया जाएगा कई राज्यों में मनाया जारा है तेरा तारिक को सुकलपक्ष की द्वादसी तिधी के अनुसार आईए मित्रो अब हम जान लेते हैं तुलसी जी के उपाय अगर आप तुलसी माता का आशिरवाद पाना चाहते हैं तो तुलसी विवा के दिन विधी पूर्वक से जगत के पालनहर भगवान विश्णू और मा तुलसी की उपासना करे कच्चे दूद में तुलसी दल मिलाकर भगवान विश्णू का अभिशेख करे इस समय आप नियमित मंत्र का पाठ करते रहें ऐसा माना जाता है कि इस उपाय को करने से धनसंबंदी समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है अगला उपाय है अगर आपके विवा में कोई बाधा आ रही है तो तुलसी विवा के दिन सुबासनान करने के बाद साफ वस्त्र धारन करे और तुलसी माता की पूजा करे पौधे में केसर, मिस्री, दूचड़ाएं माना जाता है कि इस उपाय को करने से जातक को मन चाहवर मिलता है और जल्दी ही विवा के योग भी बन जाते हैं अगला उपाय है आर्थिक तंगी के लिए अगर आपके जीवन में आर्थिक तंगी आ रही है तो इस समस्या से मुक्ति पाने के लिए तुलसी विवा के दिन तुलसी के पत्ते को साफ लाल कपड़े में बांधे इसे तीजोरी या पर्स में रख ले माननेता है कि इस टोट के को करने से आर्थिक तंगी दूर होती है और जातक के जीवन में धन की कमी नहीं होती है तो मित्रों ये कुछ ऐसे हो पाय है जो आपको तुलसी विवा के दिन जरूर करना चाहिए तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेट्स में जरूर बता है और फैमिली फ्रेंड्स में ज जामा तादी